हेलो बच्चों, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी जेईई मेन के क्वेश्चन है। If wave gets refracted into denser medium then which of the following is true. मतलब तो मीडियम चेंज होने से ऑप्शंस जो दिए हुए हैं उसके अकॉर्डिंग क्या-क्या चेंजेस होगा ये पूछना चाह रहे हैं। तो पहला चीज़ आप हमेशा याद रखें कि फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होता है, है ना। फर्स्ट चीज़ आप याद रखें, फ्रीक्वेंसी रिमेन्स कांस्टेंट, चाहे मीडियम चेंज हो या नहीं हो, फ्रीक्वेंसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। दूसरा चीज़ आप याद रखें कि refractive index is equal to C by V होता है, then जो वी होता है that is जो स्पीड होता है वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के इन्वर्सली होता है। मतलब अगर, अ, डेंसर मीडियम में जाएगा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ेगा, that means कि we decrease कर जाएगा, है ना। तो अगर डेंसर मीडियम में जाएगा तो स्पीड कम होगा, ओके, तो स्पीड कम। अब रही बात वेवलेंथ की, तो वेवलेंथ के लिए बच्चों क्या करेंगे, तो v is, is equal to frequency into wavelength होता है, फ्रीक्वेंसी चेंज होता नहीं है, speed directly proportional to wavelength हो गया, एंड जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के साथ स्पीड का रिलेशन वो इन्वर्स है, मतलब जो फ़र्क पड़ेगा, जो इफेक्ट पड़ेगा स्पीड पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वजह से, वही फ़र्क पड़ेगा वेवलेंथ पे भी। तो हम लोग ये बोलेंगे कि अगर ये चीज़ बढ़ेगा then wavelength भी कम होगा और स्पीड भी कम होगा, है ना। तो डेंसर मीडियम में एंटर करने से wavelength as well as speed दोनों डिक्रीज करता है, बट फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहता है। तो वेवलेंथ और स्पीड दोनों डिक्रीज एक ही ऑप्शन में हो रहा है, option number 3, frequency constant भी है।